आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे हैं और ये शख्स आजकल काफी चर्चा में बना हुआ है। इनका नाम है बराक ओबामा और ये अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं। और आप देखिए इनके जो चर्चा में रहने का कारण है ना, प्रधानमंत्री साहब की, मोदी साहब की जो अमेरिकी यात्रा रही है और इनके बराक ओबामा के साहब के द्वारा जो अल्पसंख्यक समुदाय के बारे में टिप्पणी की गई है, उसके कारण ये चर्चा में आ चुके हैं। और मुझे तो अभी मालूम चला जब आप देखिए असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने इनका पूरा नाम लिखा, बराक हुसैन ओबामा इनका पूरा नाम है। कई लोग कह रहे हैं कि ये मुस्लिम है और इन पर आप देखें तरह तरह की टिप्पणियां होने लगी। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और मुझे लगता है कि इनके बारे में आपको जानना भी चाहिए। कुछ और पिक्चर है, आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए इनका परिवार है और आपको मालूम होगा कि प्रधानमंत्री मोदी साहब ओबामा की काफी तारीफ भी करते रहते हैं और अपना अच्छा मित्र भी बताते रहते हैं उन्हें। ये आप देखिए पिक्चर भी आप लोग देख रहे होंगे। और देखिए यह हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत देखने को मिलेगा। यहां से आप लोग जाएंगे तो यूएसए आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, अमेरिका, ठीक है। तो इसी की बात हो रही है। आप देखें वॉशिंगटन इसकी राजधानी आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये न्यूयॉर्क आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यहाँ अगर हम लोग बराक ओबामा के पूरे नाम की बात करें ना, तो पूरा नाम इनका बराक हुसैन ओबामा है और ये मुस्लिम नहीं है, याद रखिएगा। ये क्या है? ईसाई है, ईसाई है। इनकी धर्म क्या है? ईसाई है। बराक ओबामा का जन्म 4 अगस्त 1961 को होनोलूलू में हुआ था। और आप देखेंगे कि उनकी माता स्टैनली अन्न अत्र दुनहम का जन्म विचिता कैंसास में हुआ था, जो ज्यादातर इंग्लिश वंश से ही थी। और उनके पिता बराक, बराक ओबामा सीनियर थे और उनका जन्म, इनके पिता का जन्म केन्या में हुआ था। तब उन्हें स्कॉलरशिप मिला तो वह अपनी आगे की पढ़ाई करने के लिए ये हवाई चले गए। और आप देखते हैं कि इनके पिता, वहां उनकी मुलाकात अत्र दुनहम से हुई और उन दोनों ने आप देखिए चार फरवरी, दो फरवरी 1961 में शादी कर ली। और उसके बाद आप देखते हैं कि ओबामा का जन्म होता है 1961 में।
और उसके बाद उनकी शादी ज़्यादा दिन तक नहीं टिक टिक सकी किरके ओबामा के माता पिता की। और उन दोनों के बीच आप देखिए उन्नीस सौ चौंसठ में डाइवोर्स हो, हो जाता है। और अगले साल यानी कि 1965 में बराक ओबामा की मां ने लोलो सोटोरो से आप देखते हैं कि दूसरी शादी की और उनसे उससे उन्हें एक बेटी का जन्म हुआ था। किसका? बेटी का। और उसी समय उनकी मां ने उन्हें पढ़ाई के लिए अपने अंकल के यहाँ भेजा था बराक ओबामा को। और अपनी अपने नाना नानी के साथ रहते हुए रहते समय बराक ओबामा ने पुनः हो स्कूल से उच्च शिक्षण लेने की ठानी और दाखिला लिया। और आप देखिए साल उन्नीस सौ उन्यासी में अपना ग्रेजुएशन पूरा किया और वहां उन्हें काला रंग होने की वजह से, बहुत काले होने की वजह से आप देखिए बहुत सारी परेशानियों का सामना भी करना पड़ा। और उसके कुछ साल बाद यानी कि 1981 में ओबामा के पिता की एक कार एक्सीडेंट में मृत्यु हो गई थी, डेथ हो गई थी। और इस वक्त बराक ओबामा सिर्फ 21 साल के थे और अपने पिता के बारे में ये ओबामा बस यही कहते हैं कि उनका उनके पिता के साथ सिर्फ एक इंसानियत का रिश्ता था, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। अगर हम लोग बराक ओबामा की शिक्षा की बात करें तो ओबामा एक कोलंबिया यूनिवर्सिटी और हार्वर्ड लॉ स्कूल से स्नातक हुआ उनका, जहां उन्होंने हार्वर्ड लॉ सर्वेक्षण के राष्ट्रपति बनकर सेवा भी की। अपनी लॉ की डिग्री प्राप्त करने से पहले वे शिकागो के सामाजिक प्रबंधक थे और वे नागरिकों के हक प्राप्त करने के लिए वकील का काम करते थे। फिर उन्होंने उन्नीस सौ बानवे से 2004 के बीच शिकागो यूनिवर्सिटी के शिकागो लॉ स्कूल में संवैधानिक कानून का अध्ययन भी किया इन्होंने। और फिर आप देखेंगे इनकी अगर हम लोग शादी की बात करें तो ओबामा और मिशेल ने 3 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को शादी की थी और जिससे उन्हें दो बेटियां हुई। क्या? दो बेटियां हुई। उन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर हम लोग देखिए बराक ओबामा की राजनीतिक यात्रा देखें, यानी कि राजनीतिक सफर देखें, तो आप देखेंगे 2004 में ओबामा ने ध्यानपूर्वक अपने अभियान जो लिल्ली नोसेई नोइस को यूनाइटेड स्टेट में सीनेट में लाने का था, सीमा प्रांत प्रजातांत्रिक पार्टी ने उन्हें जीत दिलाई और उसके उनके मूलभूत भाषण ने राष्ट्रीय प्रजातांत्रिक सम्मेलन को जुलाई में संबोधित किया और उनके सीनेट के चुनाव को भी उनके भाषण से संबोधित किया। फिर उन्होंने अपने राष्ट्रपति पद का अभियान 2007 में शुरू किया। 2008 में उनके विरुद्ध उन्हीं के पास की सहकर्मी हिलारी रोथम क्लिंटन थी और उनकी प्रजातांत्रिक पार्टी के पर्याप्त प्रतिनिधि चुने गए थे और जो उनके राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए काफी थे। बाद में उन्होंने गणतांत्रिक उम्मीदवार जॉन मैकेन को प्रधान चुनाव में हराया और आप देखते हैं कि 20 जनवरी 2009 को उन्होंने अपने राष्ट्रपति पद का शुभारंभ किया, यानी कि अमेरिका के राष्ट्रपति बने।
फिर आप देखते हैं कि नौ महीनों बाद ओबामा को 2009 में नोबेल शांति पुरस्कार से भी नवाजा गया और उनके कार्यकाल के दो सालों में ओबामा ने अर्थशास्त्र के कानूनों को प्रोत्साहन करने के लिए हस्ताक्षरित किया ताकि वे आसानी से सबसे बड़ी आर्थिक मंदी से अमेरिका को छुड़ा सकें और पुनर्निवेश एक्ट 2009 टैक्स से राहत पा सकें। और उन्होंने कई कानूनों को बदला, जैसे रोजगार निर्माण एक्ट 2010, जो अमेरिका में मंदी आई थी ना दुनिया भर में, उसी के समय की बात हो रही है। फिर उन्होंने अपने पहले कार्यकाल में मरीज प्रोटेक्शन और उनके, उनकी ठीक तरह से सेवा करने का एक्ट, जिसे ओबामा देखभाल भी कहा जाता है, उसे भी आप देखते हैं कि पारित किया। डॉड फ्रांक फ्रांक दीवार में सुधार किया, साथ ही कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में भी इन्होंने सुधार किया। विदेश नीति में ओबामा ओबामा ने यूएस मिलिट्री के इराक युद्ध में हस्तक्षेप को खत्म कर दिया, साथ ही अफगानिस्तान में यूएस सैन्य दल को बढ़ाया, नए हथियारों को अपनाया, रसिया के साथ इनका इसका समझौता भी किया और उन्होंने मुअम्मर गद्दाफी के खिलाफ यूएस मिलिट्री को लीबिया में शामिल किया। उन्होंने इस तरह से अपनी मिलिट्री को आदेश दे रखे थे कि जिसके परिणाम स्वरूप ओसामा बिन लादेन मारा गया था। फिर जनवरी 2011 में प्रजातांत्रिक पार्टी के तिरसठ सीट हारने के बाद गणतांत्रिक पार्टी ने राष्ट्रपति भवन पर फिर से अपना कब्जा कर लिया और कई दिनों तक राष्ट्र की कर्ज की सीमा बढ़ाना या नहीं इस पर विषय पर वाद विवाद और बहस के बाद ओबामा ने बजट कंट्रोल एक्ट 2011 और अमेरिकन टैक्स पेयर रिलीफ एक्ट 2012 पर अपने हस्ताक्षर किए। बराक ओबामा को 2012 में पुनः राष्ट्रपति पद के लिए चुना गया। उन्होंने गणतांत्रिक उम्मीदवार मिट रोमनी को हराया था और आप देखते हैं कि 20 जनवरी 2013 को अपने दूसरे कार्यकाल की शपथ ली थी इन्होंने। और उनके दूसरे कार्यकाल के समय Sandy Hook element shooting school को जवाब देते हुए ओबामा ने गन कंट्रोल से संबंधित घरेलू नीतियों को बढ़ावा दिया, कई एलजीबीटी अमेरिकन्स को उसमें शामिल होने कहा और उन्होंने उच्च न्यायालय में राज्य की सुरक्षा संबंधी मैरिज एक्ट और राज्य स्तर पर समान सेक्स शादियों को अना आका आकानूनी तरीके से बैन किया और आकानूनी तरीके से। और एक बात आप लोग याद रखिए कि यहाँ रा, जो राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है ना वो चार साल का होता है, ठीक है। विदेश नीतियों में ओबामा ने आप देखिए यूएस मिलिट्री को यह आदेश दिया कि वे इराक में शामिल हो ताकि इस्लामिक राज्यों के 2011 में वहां से निकलने के बाद उनका फायदा उठा सकें और अफगानिस्तान के ऑपरेशन को खत्म करके क्यूबा के साथ यूएस के अच्छे संबंध स्थापित कर सकें। वकील के तौर पर अपने करियर की शुरुआत करने वाले बराक ओबामा अपनी काबिलियत के दम पर दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश के राष्ट्रपति पद पर आसीन हुए और उस दौरान भयानक आर्थिक मंदी से गुजर रहे देश का साकुशल नेतृत्व भी किया। बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य समेत तमाम वित्तीय सुधार किए, साथ ही विदेश नीति अपनाकर कई देशों के साथ अच्छे संबंध भी बनाए थे उन्होंने। ओबामा की बुकों किताबें देखें, दो किताबें आप देखेंगे खासकर। उन्नीस सौ पंचानवे में ओबामा ओबामा ने ऑटोबायोग्राफी लिखी जिसका नाम ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर. इस पुस्तक को बहुत अधिक सराहना मिलने के कारण कई भाषाओं में लिखा गया। इसका एक चाइल्ड वर्जन भी लिखा गया था। दूसरी किताब आप देखेंगे 2006 में अक्टूबर में ओबामा ने अपनी दूसरी किताब द ऑडेसिटी ऑफ होप पब्लिश की, जिसमें उन्होंने अमेरिका कैसा होना चाहिए अपने ड्रीम, ड्रीम को उजागर किया। यह बुक, बुक आप देखिए नंबर एक बन गई थी, New York Times and Amazon dot com पर सबसे अधिक खरीद जाने वाली बुक में शामिल हो गई थी ये। और इनके कुछ विचार हैं, ये भी आप लोग देख लीजिए। ओबामा के पैसा केवल एकमात्र उत्तर नहीं है, लेकिन यह एक अंतर बनाता है। यदि आप सही रास्ते पर चल रहे हैं और आप चलते रहना चाहते हैं तो आप प्रगति करेंगे। समस्याएं कभी आसान नहीं होती हैं। मुझे इस बात पर गर्व है कि एक बात यह है कि बहुत मुश्किल से आप मुझे इस मुद्दे को आसान बनाने में सुनेंगे। और यदि हम किसी दूसरे व्यक्ति या कुछ समय के लिए प्रतीक्षा करते हैं तो बदलाव नहीं आएगा। हम जिनके लिए हम प्रतीक्षा कर रहे थे और जिस परिवर्तन को हम चाहते हैं वही परिवर्तन हम हैं। राष्ट्रपति के रूप में I am Washington को बेहतर बनाने और उन लोगों के विश्वास का पुनर्निर्माण करने के लिए प्रतिबद्ध हैं जिन्होंने हमें यहाँ भेजा। और आप देखिए, क्या आपको लगता है कि एक उत्तेजना यह खर्च कर रहा है या पूरी बात है गंभीरता से? संयुक्त राज्य अमेरिका इस्लाम के साथ युद्ध में नहीं और नहीं है और कभी नहीं होगा। मुझे लगता है कि जब आप अपने चारों ओर धन फैलाते हैं तो सभी के लिए अच्छा है। ये इनके विचार थे। एक अच्छा समझौता कानून का एक अच्छा टुकड़ा एक अच्छी सजा की तरह या संगीत का एक अच्छा टुकड़ा, हर कोई इसे पहचान सकता है। वे कहते हैं कि वो है, यह काम करता है और यह समझ में आता है। इनके द्वारा कुछ कोट्स हैं। राष्ट्रपति के बाद आप देखेंगे, कार्यालय छोड़ने के बाद ओबामा ने सार्वजनिक जीवन में सक्रिय रहना जारी रखा। उन्होंने अपने संस्मरण a promised land, the audacity of hope सहित कई किताबें लिखी। यह विभिन्न धर्मार्थ कार्यों में भी शामिल रहे। उन्होंने ओबामा फाउंडेशन के माध्यम से युवा नेताओं के साथ काम भी किया है। इन्होंने ये सम्मान भी मिले इन्हें, पुरस्कार। अपने पूरे करियर के दौरान ओबामा को उनके काम के लिए कई पुरस्कार मिले। 2009 में उन्हें अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति और लोगों के बीच सहयोग को मजबूत करने के असाधारण प्रयासों के लिए नोबेल शांति पुरस्कार मिला। 2017 में राष्ट्रपति ट्रंप द्वारा देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान स्वतंत्रता के राष्ट्रपति पदक से भी इन्हें सम्मानित किया गया था। और आप देखिए इनसे कुछ विवाद भी जुड़े हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब आप लोग इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात रहती है। बहुत सारे आपके पसंद करने वाले होते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं। 2009 में एक विवाद खड़ा हो गया जब ओबामा ने कहा कि अमीरों को अधिक कर देना चाहिए, अधिक टैक्स देना चाहिए। जब बेनगाजी लीबिया में एक अमेरिकी राजदूत और तीन अन्य अमेरिकियों की हत्या कर दी गई तो ओबामा ने इसे आतंक का कार्य कहा और बाद में इसे आतंकवाद का कार्य कहा, और जिसके लिए उन्होंने विपक्ष और मीडिया से बहुत आलोचना भी की थी उनकी। जब ओबामा ने कहा कि स्वास्थ्य देखभाल सुधार अधिनियम, जिसे ओबामा केयर के नाम से जाना जाता है, अवैध अप्रवासियों पर लागू नहीं होगा, तो ये विवाद का विषय भी बना था। मध्य पूर्व में विशेष रूप से इराक और सीरिया में ओबामा की नीतियों के लिए उनकी आलोचना की गई है। और 2009 में उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो ज़्यादा लोगों के लिए नीली बिजली जैसा था। यह दावा ओबामा का जन्म अमेरिका में नहीं हुआ, 2008 में बहुत विवाद में शुरू हुआ था।
और ओबामा की अमेरिकी नागरिक नागरिकों के गोपनीयता अधिकारों के उल्लंघन के लिए सरकारी निगरानी के उनके समर्थन के लिए आलोचना भी की गई थी। तो एक शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं, शॉर्ट कहानी कह सकते हैं, बराक ओबामा की है। किसकी है? बराक ओबामा की। आप लोग पढ़ते रहिए, और किसी के बारे में जाननी हो तो दिलचस्पी हो अगर जानने की तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, ठीक है।